Bias stability, बायस स्थायित्व। सो हमने प्रीवियस लेक्चर में दो टाइप के बायस पढ़े हैं, फिक्स्ड बायस और इमीटर बायस। अब देखते हैं कि Stability वाइज उन दोनों में से कौन सा बायस ज़्यादा अच्छा है। ऑल्दो हमने देख लिया था कि इमीटर बायस बेनिफिशियल है, बट यहाँ पर और अपन एक बार उसे प्रूव करेंगे। सो क्यू पॉइंट जो है ट्रांजिस्टर का, वो हमने देखा था कि बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, बट उनमें से एक मेजर फैक्टर कौन सा था, आईसी। तो यहाँ अपन देखेंगे कि जो आईसी है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, क्यू पॉइंट के डिस्प्लेसमेंट के लिए। अब ये आईसी को चेंज करने वाले फैक्टर कौन-कौन से हैं? सो, अगर हम कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो कॉमन इमीटर के अंदर मैंने आपको डिराइव करवा रखा है कि जो आईसी होती है उसका एक्सप्रेशन ये आता है beta IB beta plus one ICO. ये कौन सी करंट होती है? ये होती है लीकेज करंट। और लीकेज करंट के बारे में मैंने आपको बता रखा है कि ये करंट केवल और केवल टेम्परेचर की वजह से जो होल और इलेक्ट्रॉन बनते हैं, केवल और केवल टेम्परेचर की वजह से जो होल और इलेक्ट्रॉन बनते हैं उनकी वजह से फ्लो होने वाली करंट है। यानी कि सारे कनेक्शन ब्रेक कर दिए जाएँ तो भी हमें ये वाले करंट यहाँ पर सॉरी इनपुट से कोई भी सिग्नल नहीं आ रहा है, फिर भी हमें ये लीकेज करंट मिलती रहती है, क्योंकि टेम्परेचर की वजह से कुछ होल और इलेक्ट्रॉन के पेयर बन जाते हैं और उनकी वजह से जंक्शन पे करंट फ्लो होने लग जाती है। सो, क्योंकि ये केवल टेम्परेचर का फंक्शन है, सो यहाँ पर देखो आईसी किस किस का फंक्शन हो गया। आईसी तो बीटा पे डिपेंड कर गया, ठीक है, एक आईसीओ पे डिपेंड कर गया, ठीक है, और एक है वो आईबी का फंक्शन। और आईबी क्या होती है, कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन के लिए अगर हम बात करें तो आईबी इनपुट करंट होती है और वीबीई इनपुट वोल्टेज होता है। सो आईबी इनडायरेक्टली किस पे डिपेंड करती है, वीबीई पे। सो आईसी जो है वो किस पे डिपेंड करने लग गया, इन तीनों फंक्शन पे। लेकिन इस वाले टॉपिक में हम केवल आईसीओ को देखेंगे। इसका रीजन है क्योंकि हम केवल टेम्परेचर की वजह से क्यू पॉइंट का डिस्प्लेसमेंट चेक करना चाहते हैं और टेम्परेचर की वजह से इन तीनों में से केवल कौन सा फैक्टर चेंज हो रहा है, यहाँ पे आईसीओ चेंज हो रहा है सबसे ज्यादा। नॉर्मली तो बीटा में भी चेंज होगा क्योंकि बीटा क्या होता है, IC upon IB. So IC change होगा तो डेफिनेटली बीटा भी चेंज हो जाएगा, बट आईसीओ जो है वो ओनली टेम्परेचर की वजह से चेंज होने वाला पैरामीटर है। सो हम आईसीओ के रेस्पेक्ट में देखते हैं कि आईसी में कितना चेंज आता है और आईसी की वजह से क्यू पॉइंट में कितना चेंज आता है। सो हमारे पास आईसी क्या हो गया, IC as a function of ICO, VBE and beta. जब इस तरह से हमारे पास कोई फंक्शन होता है जो कि तीन पैरामीटर या तीन वेरिएबल का फंक्शन होता है, उसका पार्शियल डिफरेंशिएशन हम कैसे करते हैं, आई I mean mean उसका टोटल डिफरेंशिएशन कैसे करते हैं। सो आईसी का डिफरेंशिएशन को लिखते हैं अपन, सपोज करो डेल्टा आईसी से, तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक एक करके सबके रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा। तो पहले आईसीओ के रिस्पेक्ट में करेंगे तो आईसीओ आ गया, फिर वीबीई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो वीबीई आ गया, और फिर बीटा के रिस्पेक्ट में करेंगे तो बीटा आ गया। इसको सपोज हम एस से डिनोट करते हैं, इसको एस प्राइम से और इसको एस डबल प्राइम से। ये जो एस, एस प्राइम और एस डबल प्राइम है, इनको हम कहते हैं Stability फैक्टर।
स्थायित्व गुणांक, ठीक है? जो पहला पैरामीटर है उसके लिए हमें क्या क्या कांस्टेंट मानना पड़ेगा? देखो, अगर मैं VBE और बीटा को कांस्टेंट मान लूँ तो जैसे ही हम VBE को कांस्टेंट मानेंगे ये फ़ंक्शन ज़ीरो हो जाएगा, और बीटा को कांस्टेंट मानेंगे तो ये फ़ंक्शन ज़ीरो हो जाएगा। सॉरी, यहाँ पर देखो ये वाला ना, ये वाला, सॉरी हाँ, अगर VBE constant है तो उसमें कोई चेंज नहीं होगा, और बीटा कांस्टेंट है तो इसमें कोई चेंज नहीं होगा, तो ओनली ये फ़ंक्शन दो हमारे पास बचेंगे, और इन दोनों फ़ंक्शन से it means ये दोनों फ़ंक्शन, तो यहाँ से एस की वैल्यू निकालेंगे तो एस की वैल्यू हमें क्या मिलेगी, देखो डेल्टा आईसी और delta ICO, so del IC upon del ICO हमको मिल जाएगा जब ये दोनों कांस्टेंट होंगे तो। सिमिलरली अगर आईसीओ और बीटा को कांस्टेंट रखोगे तो एस प्राइम की वैल्यू हमें मिल जाएगी, और अगर आईसीओ और वीबीओ कांस्टेंट रखते हैं तो हमें ये वैल्यू एस डबल प्राइम की मिल जाएगी। Okay, I hope it is clear now. इन तीनों को Stability फैक्टर बोलते हैं, लेकिन हम क्योंकि आईसीओ के बारे में अपन पढ़ेंगे, it depends upon temperature only, so we will discuss this. Now S should be minimum, क्यों? क्योंकि एस आपके पास देखो एक बार क्या था, एस आपके पास क्या है, del IC upon del ICO, del IC upon del ICO. अब ये मिनिमम क्यों होना चाहिए? एक्चुअल में जब टेम्परेचर चेंज होगा तो आईसीओ में चेंज होगा, जब आईसीओ में चेंज होगा तो आईसी में चेंज होगा। हम चाहते हैं कि आईसीओ में अगर चेंज हो तो आईसी में चेंज मिनिमम हो, मिनिमम यानी या तो ना हो और हो तो मिनिमम हो। तो ऊपर वाला फ़ंक्शन अगर मिनिमम चाहते हो तो एस भी क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए। इसलिए हम कोशिश करेंगे कि Stability फैक्टर जो है वो मिनिमम होना चाहिए। और वो क्या बताएगा, उसका फ़िज़िकल सिग्निफिकेंस क्या है? फ़िज़िकल सिग्निफिकेंस ये है कि आईसीओ के रेस्पेक्ट में चेंज होने से या आईसीओ बदलने से आईसी का मान कम से कम बदलना चाहिए, इस वजह से हम एस का मान क्या करेंगे, मिनिमम करेंगे। वापस आ जाते हैं हमारी आईसी वाली इक्वेशन पे, ये इक्वेशन आ गई, ठीक है। इस पूरी इक्वेशन को सपोज करो हम आईसी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते हैं। सो हम क्योंकि हमने बीटा को कांस्टेंट मान लिया था तो बीटा कांस्टेंट हो जाएगा, और आईसी के आईसी चेंज होने से सीधा सीधा हमको पता है कि आईबी तो चेंज होगा ही होगा। सो यहाँ del IB upon del IC कर लिया, बीटा कांस्टेंट है तो उसको रहने दिया, और आईसीओ का चेंज कर लिया विद रिस्पेक्ट टू आईसी, ठीक है। अब हम जानते हैं, अभी अभी हमने देखा कि del IC upon del ICO को हमने किससे रिप्रेजेंट किया है, एस से। यहाँ इसका इनवर्स दिया हुआ है, सो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, वन बाय एस हो जाएगी। सो यहाँ वैल्यू पुट कर दी और सॉल्व कर रहे इस इक्वेशन को, तो एस की वैल्यू आपके पास आ जाएगी। And this is our formula for stability factor, ये आप याद रखिएगा। अब दोनों बायसिंग में चेक करते हैं। पहले हमने पढ़ा था फिक्स्ड बायस, और अगर आपको ध्यान हो तो उसमें हमने आईबी को कॉन्स्टेंट किया था। फिक्स्ड बायस में हमें आईबी की कांस्टेंट वैल्यू मिली थी। अगर आईबी कांस्टेंट होता है तो ये वाला फ़ंक्शन क्या हो जाएगा, ज़ीरो, और हमें क्या वैल्यू मिल जाएगी एस की, बीटा प्लस वन। अब हम जानते हैं बीटा की नॉर्मल वैल्यू जो आती है वो 49 या फिर कितनी आती है, 50 आती है। सो अगर बीटा को 50 मान लिया जाए तो ये एस की वैल्यू 51 आ रही है, जो कि बहुत ही ज्यादा है। इसलिए ये बायसिंग अच्छी नहीं मानी जाती है, क्योंकि हमारे पास एस की वैल्यू क्या होनी चाहिए, मिनिमम होनी चाहिए। सो इमीटर बायस में चेक करते हैं। इमीटर बायसिंग वाला जो लेक्चर है वो आप देखिएगा, मैंने उसमें इनपुट लूप के लिए इनपुट लूप के लिए आपको ये इक्वेशन वहाँ पर मिली होगी। आईसी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते हैं। सो ये तो बाइसिंग के लिए हम बैटरी खुद लगाते हैं बाहर से, तो डेफिनेटली आईसी पे डिपेंड नहीं करेगा। सो ये वैल्यू का डिफरेंशिएशन ज़ीरो हो जाएगा। इधर आरबी रेजिस्टेंस भी हम कांस्टेंट रखते हैं तो केवल आईबी का होगा। वीबीई को भी हम कांस्टेंट करेंगे, क्यों? क्योंकि जब हम एस की डेफिनेशन निकालते हैं तो उस टाइम पे अपन वीबीई और बीटा को क्या मानते हैं? कांस्टेंट मानते हैं। जब एस का फॉर्मूला हमने डिराइव किया था एस के लिए, ठीक है। सो ये दोनों अपने आप कांस्टेंट है तो इसका डिफरेंशिएशन ज़ीरो हो जाएगा, और अगर बीटा कहीं पे है तो उसको भी कांस्टेंट रख देंगे। तो यहाँ पे हमारे पास केवल आईबी का हो जाएगा और आईसी का कितना हो जाएगा? वन, और आर ई रेजिस्टेंस है तो वो कांस्टेंट है। ओके, सो ये डिफरेंशिएशन हमको यहाँ से मिल जाएगा। इस इक्वेशन को थोड़ा सा सॉल्व करके अगर आप ये वैल्यू निकालो तो you will get this value, ठीक है। जो आरबी है, आरबी की वैल्यू होती है R one R two upon R one plus R two. ये मैंने आपको इमीटर बायसिंग में प्रूव करवा रखा है, ये थेवेनिन थ्योरम से आती है और मैंने वहाँ पे एक्सप्लेन भी कर रखा है। So substituting this in equation number one, equation one का मतलब ये वाला। सो, यहाँ पर del I B upon del I C की जगह अपन वैल्यू पुट कर देंगे इसकी। ओके, ये अपने पास इसका फॉर्मूला था, यहाँ पे अपन को जस्ट अभी जो वैल्यू मिली है वो पुट कर दी। देखो यहाँ माइनस साइन है, लेकिन जो अपन को इसकी वैल्यू मिली है ना वो नेगेटिव में मिली थी, तो यहाँ ओवरऑल बीच में क्या आ जाएगा, पॉजिटिव साइन आ जाएगा। इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं। देखो इस आर ई को बिल्कुल नीचे लेके आ जाओ तो ये मिल जाएगा अपन को, ठीक है। अब इक्वेशन नंबर टू में कुछ केसेस देखते हैं। अगर हम R B by R E का रेशो वन के कंपैरिजन में बहुत कम कर दें, सो ये वैल्यू, ये वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। सो ऊपर भी बीटा प्लस वन है और नीचे भी बीटा प्लस वन है, तो हमें एस की वैल्यू वन मिल गई, जो कि 51 से तो बहुत ही कम है। It means ये अच्छी बाइसिंग होती है क्योंकि इसकी वजह से Stability फैक्टर हमारा मिनिमम आ गया। अगर हम आर बी है ना, सॉरी ये बी है ना, अगर हम R B upon R E के रेशो को इन्फानाइट कर दें, सो ये वैल्यू देखो, ये वैल्यू अगर इन्फानाइट हो जाती है, सो वन अपॉन इन्फानाइट कितना हो जाएगा, जीरो। यानी ये वाला पूरा फंक्शन मैं यहाँ लिखती हूँ ताकि आपको और समझ में आए। ऊपर हमारे पास बीटा प्लस वन, नीचे है हमारे पास one plus beta, one upon one plus, अब देखो R E by R B by R E है, तो ये वैल्यू कितनी हो गई हमारे पास, infinite. One upon one plus infinite कितना होता है, जीरो। ये पूरा फंक्शन जीरो हो जाएगा। बीटा से जीरो मल्टीप्लाई होगा तो क्या मिल जाएगा, जीरो। तो हमारे पास बीटा प्लस वन ही इसका आंसर आ जाएगा। सो, इस कंडीशन में हमारे पास 51 मिलेगा, इसलिए ये वाली सिचुएशन हम अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि इससे Stability फैक्टर बहुत ज्यादा आ रहा है। अगर तीसरा केस लेते हैं, बीटा प्लस वन की value R B by R E से बहुत ज्यादा हो जाती है, तो हमें एस का एक्सप्रेशन ये मिला था। एस का एक्सप्रेशन देखो यहाँ से, ये वाला वापस मैंने एज it is लिखा है ना, ये मिला था। इसमें हम क्या कर रहे हैं, बीटा प्लस वन की value R B by R E से बहुत ही कम रख रहे हैं। तो सबसे पहले आप क्या करो कि इस पूरे में से इसको एलसीएम लेके सॉल्व करते हैं, ठीक है। बीटा प्लस वन ऊपर आ गया, ये वाला पूरा फंक्शन, ये देखो मैंने ले ही लिया यहाँ पे, है ना, इसको एलसीएम ले लिया, ये नीचे वाला टर्म है ना, इसको एलसीएम लेंगे तो ऊपर आपके पास ये वाली इक्वेशन आ जाएगी।
ओके, इस इक्वेशन के अंदर हमको क्या करना है, ऊपर तो आप बीटा प्लस वन रखो और ये वैल्यू एलसीएम की ली हुई है वो ऊपर पहुँच जाएगी, तो ये ऊपर पहुँच गई और नीचे ये ब्रैकेट वाला टर्म है ये एज इट इज यहाँ पर आ गया। अब हमको क्या अप्लाई करना है, देखो ऊपर तो एज इट इज रखो, क्योंकि आप हमने माना है कि जो वन प्लस बीटा है उसकी value R B by R E से बहुत ज्यादा है, so R B by R E के कंपेरिजन इसको हटा दो जीरो और one plus beta as it is रहने दो, यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा और एस का वैल्यू हमारे पास जनरली ये आ जाता है, जिसमें साफ आपको पता है कि अगर हम R B by R E की वैल्यू ऐसे एडजस्ट करें कि वो वन से बहुत कम हो जाए तो इसकी वैल्यू अपने आप क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। सो इस वजह से इमीटर बायस जो है वो स्टेबिलिटी के हिसाब से भी फिक्स्ड बायस से ज्यादा अच्छा माना जाता है।